मैं हरविंदर कोड असिस्टेंट परफेसर पोस्ट ग्रेजुएट पंजाबी विपाग जी जी डी स्जी कालज हर्याना जिला हुश्यारपूर अज तो अडेनाल अदुनिक पंजाबी कविता दा इतिहास से परविर्थियां टॉपिक जो मैं कई दिनां तो अडेना डिसकस करांगी वाद मुक्त नमी काब परविर्थी वाद मुक्त नमिका परविर्थी इसराया पंजाबी विच इसरांदी कवितानू प्रयोग वादी का अवतारा दा पसार नहीं मान सकदे असल विच जिथार थवादी दिष्टी बियान करदी हुई एक आवतारा अतीद पाव पास्ट अते वर्तमान विचला तनाओ जापदी है लगू मांदी पेशकारी करदी हुई एक अवीता समोहिकता तो निजता बल प्रबाबित हुन्दी है आदुनिक मनुक मांसिक तौर ते असंतुष्ट ते बेचैन जापदा है सो पंजाबी दे बहुत सारे कवियाने मनुक दी इसे बेचैनी नू आपनी कविता दा अधार बनाया है डाक्टर हर्पजन सिंग, जस्वांत सिंग नेकी, रनतीर सिंग चांद, डाक्टर जगतार, शीव कमार बटालवी, सरदार सोन सिंग मिशा, अमीतोश, डाक्टर बीयंतिवाडी, डाक्टर करमजीद सिंग आद, इसका अवतारादे परमुक कवि हुए हन इस नवीतरांदी कवितानू पड़न उपरांत कई वार इस तरह लगदा है के, जिवे नवियां कद्रा कीमतानू पूरी तरह अपनाया है, अते नाही अपनी सार्थिकता जाहिर किती है डाक्टर हर पदन सिंग दी कविता अतीत अते वर्त मान विचला तनाओं पेश कर दी है उदारने विच पर देसी सौन महीन ना वाद तेरे वे ओड़क जीना जिस वन सिंग ने कीने वी अपनी कविता विच इसे तरह दे विचारा नू पेश किता है जिना कटनावा राही मैं लंगिया हां ओना दे वेरवे मेरे तों शुट गए हान कनून ना विदाना उते हासदा प्यार हाद सेया दे सपुर्द हो चुका है सिर्दार सोन सिंग मिशा ने निज्जी पीडा नू समोहिक पीडा बना के अपनी कविता विच पेश करन्दा यतन किता है जिवे मैं इशारा हां समेदी बेवसीदा दो सुफामा दी शामा दे पुलाई पटकें ते खलानू खटकें हां लगू मानव दी पेशकारी वी सरदार सोन सिंग मिशा दी कविता विच देखनू मिल दी है जिवे हार की सीधा अपना अपना रास्ता की की सेदे नाल तेरा वास्ता सुर्जीत पातर अदुनिक समेदा इक होर परसीद शायर होया है समाजिक चेतना द जो पर पूर वर्णन असी पातर दियां गजला विच देख सकते हां ओ शायद ही किसी होर कवी कोल होन मनुख दिम खोटा तारी जिंदगी उपर उसने खूब व्यांग कस्या है समाज विच वद रहियां बे नयाईयां दा चितरन करन लग्यां वी कदे गुरेज नहीं किता कुछ जिन्दा मार के टोया सी उत्ते जी आयानू लिख्या होया सी अपनी समाज प्रती समर्पित शायरी नू लै के पातर लिखदा है असांता डुब के सदा खून अंदर लिखी ए ओहोर होनगे लिखदेने जेडे बहर गजल अंदर सुर्जीत पातर समाज प्रती आश्या वादी दिष्टी कोण वी जाहिर करता है बल्दा बिर्ख हां खतम हां बस शाम ठीक हां फिर वी किसे बहार दी करदा उड़ी कहां जा एक होर उदार ने दी कुझ केहा ताह नेरा जरेंगा कि वे चुप रेहा ता समादान की कहनगे नोवे दहाके वेच पंजाब्बी दे मंदे हालाता ने तत कालीन कवियानू हलूनियां ओना दी अंदरूनी आत्मा इस गालनू सहार नहीं सकी कुझक गहो पटके हुए जीव बेक सूर्ते निर्दोश लोकानू जानो मार लगपे तारा सिंग ने अपनी कविता वेच बेचीजक होके एहना बच्चेयां उट्ते हो रहे जुलमादा परपूर जिकर किता है फुलना वर्गे बालक जानस कुला नू राहा विचना तू अंग्यार विशाई जा एहना विच पहलाद हकीकत हुंदे ने एवेना जीवन दी जोत बुजाई जा पर मिंदर जीत ने अपनी कविता वेच अपने आपनू इक इजहे तेज हथ्यार वजो बियान किता है मैं हुण तलवार हां, त्रिशूल हां, विश्फोट हां, नारा हां, जुलम हां, खुरूद हां मैं हुण ओ सब कुछ हां, जो तुसी सी मेन्नू बढ़ाणा कि हुण वी तुसा नहीं पहचानिया मेन्नू, मैं तुवाड़ा आज जहां कुज स्वार्थी ताकतां पंचाब दी खुश हाली दे खिलाव सन, ओ पंचाब वेच अमन ते शांती दे महौल नू बरदाश्थ नहीं सन कर सकते इसे करके उना ने अपने स्वार्थी ते निज्जी हित्ता कारण हजारां लोकां दी बली चड़ा दिती डाक्टर मंजीत सिंग पंचाब अंदर एहना अशांती फिलोन वाले लोकां बारे लिख दे हान हाक मों ओ बाज्जों एहना फुलानू विरासत दियो सुतंतर रूप वेच ना करो दायरे सीमत इना दे ना जाने विश्व दे कोनने वेच एहना दी लोड़ पवे सो इसे तरह नवी कवीता अंधरूनी अते बाहरी पाव व्यक्ती अते समाजिक संद्रवां आदोहां दी गहराई विच जाके शान बीन कर दी है सो पंजाबी कवीता दा अरांब जित्थे पाईवीर सिंग दी रहस वादी काब परविर्ती तो अरांब होया उत्थे एक अवीता वक वक समया दे मताबिक अनुकूल परसीतियां विच्चों गुजर्दी होई संताप हंडा रहे अदुनिक मनुखदी पेशकारी कर दी है तन वाद